Brought to you by Omnigel.
Omni gel का डाइक्लोफेनेक फॉर्मूला जड़ से दर्द को मिटाता है। Omnigel इंडिया का number one pain recovery gel.
Scooty वगैरह एक जो पार्किंग में लगी रहती उधिया गई एक स्कूटी बेचारा आया था हमारे यहाँ नया नया इंक्वायरी लेने की, सर हमको भी पढ़ना है।
क्या
मारा सब बम बहुत बेहतरीन ढंग से एक एक पिन पॉइंट कर करके ऑफिस में जगह जगह यहाँ पर। हमारे यहाँ एक उस समय ऑनलाइन कैमरा मैन आए थे एक सेट करने के लिए, वो ऑफिस में थे, लगा बम चलने, आज भी वो नहीं आते हमारे यहाँ।
आपकी कोचिंग सेंटर में बम फटा था बाहर कहीं?
ऑफिस में मेरे हम पढ़ा रहे थे, बहुत सारे लड़के थे क्लासरूम में यहाँ पे, अचानक किसी को कुछ समझ में नहीं आया, धड़ाम धड़ाम बम गिरने लगा।
आपके ऑफिस गिरने लगा, कोई फेंक रहा था
हाँ फेंक रहा था पूरा, पच्चीस तीस के संख्या में आए थे लोग, धड़ाधड़ बम्बार्डमेंट चालू हो गई, सारे कोचिंग वाले भाग गए, अफड़ा तफड़ी हो गया यहाँ पर। हम ज, हम
और खूब जोर जोर का आवाज, सब लहू लुहान हुआ, सब टूटा फूटा कुछ।
स्कूटी वगैरह एक जो पार्किंग में लगी रहती उधिया गई एक स्कूटी, बेचारा आया था हमारे यहाँ नया नया इंक्वायरी लेने की, सर हमको भी पढ़ना है, गया तो उसका स्कूटी उड़ गया था।
क्या आपने पहले क्या बोला? उदिया गई।
हाँ उड़ गया, मतलब बिहारी भाषा में बोलते ना, हाँ कोई चीज अचानक उड़ गया तो भोजपुरी में उधिया गया बोलते हैं।
अच्छा, ये भोजपुरी भाषा का शब्द है क्या?
दूध जो खौल जाता तो दिया गया।
अच्छा, दूध खोलता तो उदिया गया, स्कूटी उदिया नहीं, उड़िया उदिया गया बोलते हैं, हम भी नया सीख लेंगे एक शब्द।
हाँ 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 उड़ गया उसकी स्कूटी। अब आप हाँ उधिया गया। <laughs> अब वो आया हमारे पास, सर हम आपके यहाँ पढ़ने आए थे, मेरा ये हो गया, ये कांड हो गया।
स्कूटी उदिया गया,
हाँ हमारे यहाँ एक उस समय ऑनलाइन कैमरा मैन आए थे एक सेट करने के लिए, वो ऑफिस में थे, लगा बम चलने, आज भी वो नहीं आते हमारे यहाँ। हम के भैया कैमरा सेट कर दो, हम ना, ना आने वाले, पहली बार गए थे आप ही के यहाँ, मारा धड़ाधड़ भाग गए।
बम। तो ये जो 25-30 बमबाज आया था, इसको किसने भेजा था?
अब ये उस समय एक कंपटीशन ही फील होती है कि ये उन लोग को लग गया था कि ये Khan Sir जो है ना, अब इनको हम उन लोग देख लिए थे कि हम मनी माइंडेड नहीं है।
किन लोग, कौन लोग देख लिए थे?
जितने कोचिंग मतलब एक होता है ना लॉबी कि भाई मेरी दुकान बन जाएगी, हाँ तो मेरी दुकान बंद हो जाएगी, तो उन लोगों को लगा कि भाई
पटना का कोचिंग माफिया, क्योंकि आपके यहाँ फीस कम थी इसलिए।
फीस कम होने से केवल पढ़ाई नहीं हो जाती है, लड़कों को समझ में भी आना चाहिए। तो उनको ये कहना था कि इतनी बेहतरीन मतलब एकदम ग्राउंड लेवल से पढ़ा के किसी चीज़ों को, और जिसके पास फीस नहीं भी रहता है वो भी आज आके हम लोग से पढ़ता है।
जी। हम्म,
तो उनको लग गया ये मारा सब बम बहुत बेहतरीन ढंग से एक एक पिन पॉइंट कर करके ऑफिस में जगह जगह यहाँ पे हम समझाने गए तो हाँ एकदम एकदम हम गए वहाँ पे, सम, हम क्या कहेंगे, हम हमको तो सामने आना ही पड़ेगा वहाँ पे।
एकदम लग रहा है जैसे वासेपुर का शूटिंग चल रहा है। आप तब पढ़ा रहे थे, स्टेज पे थे, क्या पढ़ा रहे थे?
हाँ हाँ स्टेज छोड़ के गए समझाने। हिस्ट्री का बैच था उस समय, शायद हम हिस्ट्री का पढ़ा रहे थे,
बक्सर अक्सर का लड़ाई पढ़ा रहे थे और एकदम पटना का लड़ाई शुरू हो गया।
मतलब लड़ाई हो गया, नीचे झाँक के देखा, हम कह रही मेरा ऑफिस उड़ा दिया सब ये सब तो। <laughs> उतर के गए लड़के कहे सर आप मत जाइए, आप मत जाइए। हम गए उतर के, अरे हम कैसे नहीं जाएंगे यहाँ पे, कौन सी समझाए, यहीं तो जाना ही था हमको।
हाँ, हम तो पुतिन भी फौजी, हम भी फौजी।
<laughs> हाँ हम भी पहुंच गए गए वहां पे, तो ये कह रहा कि सर भागिए वहां से। तो हम कहे क्या हुआ, तो देखिए यहीं एक बम था, तो हाँ हाँ उसको नहीं फटा, उसको पता है कि टीचर की रेस्पेक्ट करना चाहिए था वहाँ पे।
आपके पाँव के नीचे वो फटा नहीं था।
तो हम कहिए तो फटा ही नहीं यहाँ पे, वही उठा के पुलिस को दे दिए। जब पुलिस आई थी तो उठा के दे दिए यहाँ पे कि लीजिए यहाँ पे। पुलिस के आया साइड रखिए यहाँ पे फट उठ जाएगा तो नहीं फटेगा। नहीं अभी तक नहीं फटा तो दो घंटा बाद का फटेगा वो वहाँ पे। बाद में सारा चीज़ों को सॉल्व किया गया।